Hello students, आज हम सिखेंगे match capital with small letter, तो इसमें हमें क्या करना है? ये इस साइड आपको सब capital letters दिये गये हैं, और ये साइड आपको सब small letter दिये गये हैं, तो हमें capital letter को small letter के साथ match करना है, तो start करते हैं. ये कौन सा letter है? जी, जी for grabs, तो चलो बताओ यहाँ पर जी for grabs कहाँ पर है, वेरी गुड, ये रहा, तो हमें ये capital G को small g के साथ match करना है, अब next letter देखते हैं, next ये कौन सा letter है? ये बी for ball, तो यहाँ पर बी for ball कहाँ पर है, ये, नो, ये है a for apple, और ये है b for ball, तो हमें ये capital B को small b के साथ match करना है, अब next letter देखते हैं, ये कौन सा letter है? ये, a for apple, तो यहाँ पर small a कहाँ पर है, चलो बताओ, ये रहा, तो हमें capital A को इस तरह small a के साथ match करना है, अब next letter देखते हैं, ये कौन सा letter है, d, d for dog, तो ये small वाली लाइन में d for dog कहाँ पर है, ये रहा, तो हमें इसके साथ match करना है, next, कौन सा letter है ये, l, l for lion, तो चलो यहाँ पर l for lion कहाँ पर है, ये रहा, तो हमें ये capital L को small l के साथ match करना है, अब next letter देखते हैं, कौन सा letter है ये, m, m for monkey, तो यहाँ पर m for monkey कहाँ पर है, ये रहा, तो हमें m for monkey को इस तरह joint करना है, अब next letter देखते हैं, ये कौन सा letter है बताओ, very good, k, k for kai, तो यहाँ पर k for kite कहाँ पर है, ये रहा, तो हमें ये capital K को small k के साथ match करना है, इस तरह आपको ये वाला पूरा page homework में complete करना है, अब next question देखते है, match picture with letter, यहाँ पर आपको alphabet दिये गया है, और यहाँ पर आपको pictures दिये गया है, तो हमें alphabet को picture के साथ match करना है, तो start करते हैं, कौन सा letter है ये? A, A for apple, चलो यहाँ पर A for apple कहाँ है, ये रहा, तो हमें इस तरह A को apple के साथ match करना है, अब next letter देखते है, कौन सा letter है ये? E, E for egg, तो यहाँ पर egg का picture कहाँ है, ये रहा, तो हमें E को egg के साथ match करना है, अब next letter देखते हैं, कौन सा letter है ये, K, K for kite, तो यहाँ पर kite का picture कहाँ पर दिख रहा है आपको, ये रहा, तो हमें K को kite के साथ match करना है, next देखते हैं, कौन सा letter है ये, X, X for क्या होता है, X mastery, तो यहाँ पर X mastery का picture कहाँ पर है, ये रहा तो हमें x को x mastery के साथ match करना है इस तरह आपको ये वाला पूरा page home work में complete करना है अब next exercise देखते है तो चलो first letter कौन सा है ये capital L तो यहाँ पर आपको ये spelling पहले बोलना है और फिर आपको find करना है कि capital L कहाँ पर है तो यहाँ पर कहाँ पर है ये capital L ये रहा तो हमें ये L पर इस तरह circle करना है अब next word देखते है यहाँ पर capital L कहाँ पर है ये रहा तो हमें ये L पर इस तरह circle करना है अब next letter देखते है कौन सा letter है ये small t तो चलो यहाँ पर small t कहाँ पर दिख रहा है आपको ये रहा तो हमें इस पर circle करना है अब next word देखते हैं यहाँ पर T कहाँ पर है यह रहा तो हमें इस T पर इस तरह सरकल करना है अब next letter देखते हैं कौन सा letter है यह? capital D तो यहाँ पर capital D कहाँ पर है यह रहा तो हम उस पर सरकल करते है तो यहाँ पर D कहाँ पर दिख रहा है आपको ये रहा, तो हमें उस पर भी circle करना है अब next letter देखते, कौनसा letter है ये A, तो इस word में A कहां पर है ये रहा, तो हमें A पर circle करना है अब next, यहां पर आपको A कहां पर दिख रहा है ये रहा, तो हमें इस A पर circle करना है, अब next letter देखते कौनसा लेटर है यह एच, एच पौर हर्स, तो यहां पर एच कहां पर है, यह रहा, तो हमें एच पर इस तरह सरकल करना है, इस वर्ड में H कहां पर दिख रहा है आपको ये रहा हमें इस H पर इस तरह सरकल करना है इस तरह आपको ये वाला पेज भी होमवर्क में कम्प्लिट करना है अब next हम सिखेंगे write before letter यहाँ पर आपको जो letters दिये गए है उसके पहले वाला letter हमको write करना है ये वाली line में आपको capital letters में write करना है और ये वाली line में आपको small letter में write करना है तो start करते हैं कौन सा letter है ये D D for dog तो D for dog के पहले कौन सा letter आएगा C तो यहाँ पर हम रिखेंगे C C for cat next है Z for zebra तो Z for zebra से पहले कौन सा letter आएगा Y Y for yak अब next letter देखते हैं कौन सा letter है ये P P for parrot से पहले कौन सा letter आएगा O O for orange Next कौन सा letter है ये F F for fish तो F for fish से पहले कौन सा letter आएगा E E for elephant Next कौन सा letter है ये S S for sun तो S for sun से पहले कौन सा letter आएगा R for rabbit Next कौन सा letter है ये K A K for kite K for kite K for kite से पहले कौन सा letter आएगा J J for Jug चलो कौन सा letter है ये B B for ball तो B for ball से पहले कौन सा letter आएगा Very good A A for apple इस तरह आपको ये वाली line complete करनी है अब small letter वाले देखते हैं कौन सा letter है ये D D for dog D for dog से पहले कौन सा letter आएगा C ये C आपको सिर्फ ये blue line में ही write करना है Next है Z Z for zebra Z for zebra से पहले कौन सा letter आएगा Y Y for या ये Y आपको निचे red line तक ले जाना है अब next letter देखते हैं कौन सा letter है ये P P for parrot P for parrot से पहले कौन सा letter आएगा O O for orange Next देखते हैं कौन सा letter है ये F F for fish तो F for fish से पहले कौन सा letter आएगा E E for elephant Next कौन सा letter है ये S S for sun S for sun से पहले कौन सा letter आएगा R तो यहां पर हमको R write करना है अब next कौन सा letter है ये K K for kite K for kite से पहले कौन सा letter आएगा J J भी आपको नीचे red line तक ले जाना है अब next letter देखते हैं कौन सा letter है ये B B for ball B for ball से पहले कौन सा letter आएगा A A for apple इस तर आपको ये वाला पूरा page home work में complete करना है तो आज हमने क्या क्या सिखा Match capital with small letter Match picture with letter Circle the alphabet from word Or write before letter तो ये सारे page आपको home work में Notebook में complete करना है क्या